If man is coded as 27, woman is 125, then how will children be coded? ठीक है, तो मैन का कोड क्या लिखा गया है, 27 लिखा गया है। ठीक है, तो 27 ये कैसे लिखा गया है ये हमें समझना है। फिर वुमेन का 125 लिखा गया है। तो आप ध्यान से देखिए 27 और 125 जो लिखे गए हैं वो परफेक्ट क्यूब है कि नहीं, है ना। तो परफेक्ट क्यूब है तो ये क्यूब किसका है, ये आपका जो 27 है ये 3 का क्यूब है। ठीक है, और 3 कहाँ से आया, तो 1 2 3, मतलब मैन में 3 लेटर हैं तो 3 का क्यूब। वुमेन में देखो 2 3 4 5, तो ये क्या है, 5 का क्यूब। कितना होता है भाई, तो 125। मतलब यहाँ पर ये हुआ कि जितने भी वर्ड में लेटर हैं उनका ही क्यूब करना है। बहुत सारे क्वेश्चन में क्या होता है, क्यूब की जगह पर स्क्वायर भी हो सकता है, या plus one one extra one add कर देगा, या एक्स्ट्रा 2 ऐड कर देगा, उसके बाद स्क्वायर या क्यूब कर सकता है। ठीक है, तो इस वाले क्वेश्चन में आपको यहाँ पर डायरेक्ट जितने लेटर हैं वही क्यूब है आपको किया गया। अब चिल्ड्रन में कितने लेटर है भाई, तो 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 का क्यूब क्या होता है, तो 512। ठीक है, तो आंसर हमारा क्या बन जाएगा, सी पार्ट। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो जितने भी लेटर हैं बस उसी का डायरेक्ट आप क्यूब कर दीजिएगा। ठीक है, अगर आपको कहीं स्क्वायर दिखे, कभी-कभी ऐसा होता है कि एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन भी आए हुए हैं कि यहाँ पर मैंने लिख दिया आपको 16, 27 के जगह पर, तो 16 का मतलब क्या हुआ कि वो 4 का स्क्वायर है, 4 कहाँ से आया, तो 3 लेटर है, प्लस 1 कर दिया, 4 हो गया। ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पर क्या लिखा जाएगा, 36, तो भाई 5 लेटर है, प्लस 1 किया, 6 बना, 6 का स्क्वायर 36। ठीक, फिर इसी तरह यहाँ भी 8 लेटर है तो प्लस 1 कर लेंगे, 9 का स्क्वायर 81, फिर आंसर हमारा फाइनल हो जाएगा। ठीक है ना। <clears throat> नेक्स्ट इसमें क्या है, in a certain code language region is coded as 5410129, ठीक है, and healthy is coded as this, so how will divulge coded. क्या ये कोड उसी में से लिया गया है या कुछ और किया गया है, यहाँ पर हम लोग इसका देखेंगे कि क्या एज्यूमिंग कोड तो नहीं है। तो एज्यूमिंग कोड में तो भाई लेटर मैच होना चाहिए, वो तो आपका यहाँ पर है नहीं। तो फिर आप देखो यहाँ पर कि क्या-क्या इसमें काम हुए हैं। ठीक है, तो देखिए मैं अलग से आपको यहाँ पर लिख करके दिखा देता हूँ। ठीक है, थोड़ा सा बड़ा यहाँ साफ लिख दें। ठीक है, रीजन का कोड क्या है भाई, तो यहाँ पर है 5410129। ठीक है, अब यहाँ पर इसका कोड आप लिख लो, 18 है, उसी से आप यहाँ पर कंपेयर करेंगे। ठीक है, फिर इसके बाद 5 है, फिर 1 है, फिर इसके बाद 19 है, फिर 15 है और फिर 14 है। ठीक है, तो यहाँ पर अब आपको देखनी है कि इसमें एक्चुअली में किया क्या गया है, कैसे इसमें काम हुए हैं।
देखिए इसमें क्या हुआ है, इसमें तीन तीन काम हुए हैं, ठीक है। आपको कॉन्सोनेंट वॉवेल का लॉजिक पे है ये क्वेश्चन। अब आप देखिए यहाँ पर वॉवेल कितने होते हैं भाई, तो पांच होते हैं, ए ई आई ओ और यू। तो ए पहला वॉवेल है, ई दूसरा वॉवेल है, आई तीसरा है, ये चौथा है और ये पांचवा है, है ना। तो A E I O U, first second, first vowel, second vowel, third vowel, fourth vowel. तो जो वॉवेल है उसके वॉवेल के ये प्लेस लिखे हुए हैं, प्लेसमेंट मतलब फर्स्ट वॉवेल सेकंड वॉवेल। वो कॉन्सोनेंट जो है, अगर कॉन्सोनेंट डबल डिजिट का है तो उसको ऐड करके सिंगल डिजिट बनाया गया है, और अगर कॉन्सोनेंट सिंगल डिजिट का है तो उसको डबल करके लिखा गया है, ठीक है। डबल जो दो डिजिट में जो कॉन्सोनेंट है उनको आपस में ऐड करके सिंगल बनाया गया है, और जो सिंगल कॉन्सोनेंट है सिंगल डिजिट वाले, ठीक है, जैसे बी का टू है तो उसके जगह पर डबल करके फोर लिखा गया है, वो आगे आप देखिए। तो और वो भी कैसे लिखा गया है, तो फ्रॉम राइट टू लेफ्ट, मतलब ये टफ क्वेश्चन है और ये SSC के पूछे हुए क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये टफ क्वेश्चन है, आसानी से जल्दी एग्जाम में नहीं बनता, तो स्किप करने वाला ही क्वेश्चन है क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा, लगता है सोचने में, ठीक है। तो यहाँ पर कैसे करेंगे देखिए, सबसे पहले तो एन देखो राइट से लेफ्ट चलना है। एन क्या है भाई, चौदह कोड है, दो डिजिट का है, तो वन प्लस फोर करो, इसको आपस में ऐड करो तो फाइव होगा, ठीक है। फिर उसके बाद ओ देखिए, ओ किस नंबर पे है, फोर्थ नंबर पे, तो ओ लिखा गया है चौथा वॉवेल। फिर एस का नाइनटीन है, ठीक है, तो नाइनटीन में यहाँ पर क्या लिखा गया है, यहाँ पर देखिए, तो वन प्लस नाइन करेंगे, है ना, इसको प्लस करेंगे तो टेन आ गया, ये एस के लिए है, समझ रहे हैं, एस के लिए क्या लिखा गया, टेन। फिर उसके बाद ए हमारा जो है वो फर्स्ट वॉवेल है तो इसके लिए वन लिखा गया। ई देखिए सेकंड वॉवेल है, सेकंड लिखा गया। और आर का एटीन है तो वन प्लस, मतलब आपस में इसको ऐड करना है तो वन प्लस एट क्या होगा, नाइन, तो वो हमारा इसका आ गया, समझ गए, ठीक है। कॉन्सोनेंट में जो डबल डिजिट के हैं उनको ऐड करके सिंगल बनाया गया है। जैसे अब एस का नाइनटीन है तो वन प्लस नाइन करेंगे टेन आएगा, तो टेन ही लिया गया है। फिर वन प्लस जीरो नहीं किया गया है टेन में, तो आपका टेन ऐसे रखा गया, मतलब एक बार ऐड करना है, ठीक। अब आइए हेल्दी का समझते हैं। हेल्दी का लिखा हुआ है H E A L T H Y, ठीक है। और इसका नंबर कैसे लिखे गए हैं, तो फ्रॉम राइट टू लेफ्ट। अब इसका कोड क्या है, ट्वेंटी फाइव, राइट से चलेंगे, वाई का क्या है हमारा ट्वेंटी फाइव, तो इसको आप ऐड करो टू प्लस फाइव सेवन है ना लिखा हुआ। फिर देखो ये एच का एट है, सिंगल डिजिट है, इसको डबल करना है, ट्वाइस करना है, सिक्सटीन, ठीक है। फिर टी का ट्वेंटी है, दो डिजिट है, ऐड करो आपस में, टू प्लस जीरो टू आएगा, ठीक है। फिर ये twelve, one plus two three, three आएगा।
ए वॉवेल है, फर्स्ट वॉवेल है तो फर्स्ट ही रहेगा। ई हमारा क्या है भाई, सेकंड वॉवेल है। यहाँ पर ये वॉवेल में कोड काम नहीं आएगा, जैसे मैंने यहाँ पर फाइव लिखा है ना, तो बस इस फाइव का कोई यूज़ नहीं क्योंकि वो पोजीशन वाइज है। तो ई का लेटर के हिसाब से मैंने ई का फाइव कोड लिखा था, बट जैसे ई ओ का पंद्रह लिखा था, बट ओ के लिए यहाँ चार है, वो पोजीशन के हिसाब से यहाँ पर, ठीक है। तो इसलिए इसका कोई यहाँ पर इंपॉर्टेंट नहीं है, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है और ये भी इतना इंपॉर्टेंट यहाँ पर इसका कोई मतलब नहीं, ठीक है। तो ए हमारा फर्स्ट वॉवेल है, चलो ई हमारा सेकंड नंबर का वॉवेल है, इसलिए मैंने टू लिखा है यहाँ पर पोजीशन के हिसाब से, तो यहाँ टू लिखा जाएगा। और ये एट है तो एट के लिए क्या होगा, तो यहाँ सिक्सटीन हो जाएगा। अब मैच कीजिए, क्या मैच हो रहा है यहाँ पर, तो seven one six, seven one six, two three one, two three one, okay, two one six, two one six, यही चीज़ है यहाँ पर लिखा हुआ। अब आप जब बनाएंगे जिसका पूछा गया है ऐसे ही आपको करना पड़ेगा। तो मैं इधर फ्रेश लिख देता हूँ, डी आई वी है, फिर यू एल जी और ई, और आप राइट साइड से ही शुरू करेंगे, ठीक है। तो पहले ई मतलब राइट साइड से चलेंगे तो ई आएगा, तो ई हमारा सेकंड नंबर वॉवेल है, तो टू से स्टार्ट होना चाहिए। क्या टू से स्टार्ट होने वाले ऑप्शन दो दो हैं, इसका मतलब सी और डी रिजेक्ट हो गए, ठीक है, सी और डी नहीं होंगे। अब टू से स्टार्ट होने वाला ऑप्शन है, अब देखिए टू के बाद फोर है, यहाँ टू के बाद वन है, तो अगला देखेंगे क्या होगा। तो यहाँ पर क्या आया है, सेवन आया है, ठीक है। अब जी है ना, तो जी का कोड सेवन है, सिंगल डिजिट में इसको डबल करेंगे तो वन फोर फोर्टीन हो जाएगा। तो इसका मतलब है सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो गए, फर्स्ट ऑप्शन गलत हो गया, ठीक है। अब आगे मैं पूरा कंप्लीट करता हूँ, <clears throat> ठीक है। तो ये सिंगल था तो इसका डबल किया चौदह, अब ये एल का ट्वेल्व है तो इसको आपस में ऐड करेंगे तो थ्री, और ये यू हमारा क्या है, वॉवेल है, तो ये पाँचवें नंबर पे है तो पाँच लिखेंगे, ठीक है। वी का बाईस है, जोड़ो चार होगा। फिर उसके बाद आई किस नंबर पे है, तीसरे नंबर पे है तो थ्री लिखा। अब डी का कोड क्या है, फोर, फोर का डबल एट। क्या ये पूरा आंसर मैच कर गया, टू वन फोर, ठीक है, थ्री फाइव फोर थ्री एट। तो ये क्वेश्चन आसान नहीं था, SSC का ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये टफ क्वेश्चन में, तो देखिए SSC में कुछ क्वेश्चन आसान भी होते हैं, कुछ क्वेश्चन टफ भी होते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सोचना पड़ेगा, ये कैसे आया, ये कैसे आया, फिर इसका डबल का नंबर कैसे आया, तो ये था, ठीक है। तो थोड़ा टफ क्वेश्चन था ये। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन चलें। देखिए इसमें क्या कहा गया है, इसमें लिखा है पेन का कोड लिखा गया है वन सेवन सेवन वन सेवन, तो how will cap be written in the same language. Easy question, आप ध्यान से देखिए। पेन का पहले कोड लिख लीजिए, क्या है भाई, सोलह है, फिर पाँच है और फिर चौदह है। तो क्या लिखा गया है भाई, सोलह और में एक जोड़ेंगे तो सत्रह होगा, ठीक है, पाँच में दो जोड़ेंगे तो सात होगा, और चौदह में तीन जोड़ेंगे तो सत्रह होगा। मतलब यहाँ plus one plus two plus three ऐसे चलना है लेफ्ट राइट, ठीक है। तो sixteen plus one seventeen, five plus two seven and then four, वही है ना one double seven one seven. अब कैप का आपका पूछा है, कैप का लिख लीजिए।
यहाँ भी कोड लिखिए three one sixteen plus one plus two plus three four three one nine, ठीक है, four three one nine first option, ये हमारा आंसर, ये जी, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। ओके, नेक्स्ट देखिए क्या लिखा है, Rakhi is coded as thirty six two two. देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन में जो बीच में हाइफन दे दिया है ना, इससे थोड़ा सा काम आसान हो जाता है, ठीक है। अब हाइफन दिया है तो इसमें आप जज कर लेंगे कि इस लेटर का कोड ये है, इस लेटर का कोड ये है। अगर हाइफन हटा दें, सबको एक साथ एक साथ लिख दे, तो फिर सिंगल डिजिट डबल डिजिट के हिसाब से हमें सर्च करना पड़ेगा कि किसके लिए क्या है, ठीक है, वो थोड़ा दिक्कत होता है। तो अब आर देखिए, ये आर है तो आर का कोड क्या लिखा गया, छत्तीस, तो आर का ओरिजिनल कोड क्या होता है अल्फ़ाबेट में, अठारह होता है, अठारह का डबल छत्तीस है, ठीक है। फिर इसी तरह ए का कोड वन होता है तो यहाँ टू लिखा गया डबल, के का इलेवन होता है तो ट्वेंटी टू, एच का एट होता है तो सोलह, और आई का नाइन होता है तो नाइन का डबल अठारह। मतलब उसके कोड को जो भी ओरिजिनल कोड होते हैं उसको डबल किया गया है। तो हाइफन लेने पर थोड़ा सा आसान हो गया, इसलिए क्वेश्चन ईजी है। नहीं रहता साथ में लिखते तो फिर सर्च करना पड़ता किसके लिए क्या बनेगा। इसी तरह यहाँ पर एस का नाइनटीन होता है तो इसका डबल अड़तीस है, देख रहे हैं आप, है ना। फिर इसके बाद एच का आठ, सोलह, समझ गए, बाकी आपको देखने की जरूरत नहीं है। लास्ट में देखो यू का इक्कीस है तो इसका फोर्टी टू यहाँ दिया हुआ है, ठीक है। अब आपका मंजू का पूछा है तो मंजू के लिए आप क्या करेंगे, एम का कोड तेरह होता है तो तेरह का डबल छब्बीस। अब छब्बीस देख लो कौन कौन ऑप्शन में है, तो एक इसमें है और एक इसमें है, है ना, छब्बीस है। तो अब इन दोनों में आगे देखेंगे भाई, तो ये छब्बीस के बाद वन है, यहाँ टू लिखा है, तो यहाँ पर मंजू में ए है, ए का वन होता है तो उसका डबल करना पड़ेगा टू, तो ये आपका डबल करके दिया हुआ है, ठीक है। तो आंसर ये हो गया, बाकी सारे गलत, ठीक है ना। तो जब भी आप बनाएंगे ध्यान रखेंगे ऑप्शन पे नज़र जरूर रखेंगे, वहाँ पर देख लेंगे एक बार, okay. In a certain code six two one two means laptop is a computer <clears throat> and eight two one seven means computer is a machine. So which of the following is code for machine makes our life easy? ये पूछा है क्या होगा। देखो इसमें सारे न्यू वर्ड है, तो हमें ये समझना पड़ेगा कि यहाँ पर लैपटॉप इज अ कंप्यूटर का सिक्स टू वन एट है लिखा हुआ, तो कैसे लिखा हुआ है, ठीक है। फिर उसी तरह आगे कंप्यूटर ये मशीन का भी लिखा हुआ है, तो यहाँ पर machine makes our life easy, तो मशीन तो मैच हो रहा है, बाकी तो लेटर उतने मैच हो नहीं रहे हैं। तो फिर यहाँ पर देखिए ध्यान से क्या इसमें किया गया है। तो कम लैपटॉप में बताओ कितने लेटर हैं, तो छः लेटर हैं, छः नंबर।
इज़ में दो है तो दो नंबर, ए में सिंगल है तो सिंगल, कंप्यूटर में one two three four five six seven eight, तो इसका मतलब एट लिखा गया है। तो जितने भी लेटर है ना उसी को नंबर लिख दिया गया है कोड बनाकर, ठीक है जी। तो फिर आप, आप देखिए कंप्यूटर का फिर एट लिखा है, इज़ का टू है, ए का वन है और सेवन क्यों लिखा है मशीन में, कितने लेटर है तो one two three four five six seven है ना, तो सेवन यहाँ पर आ गया, हो गया। अब इसके बाद आप देखिए यहाँ पर machine makes our life easy बनाना है तो फटाफट हो जाएगा ना। अब सेवन तो इसका होगा ही, ठीक है, यहाँ सेवन लिख लो, इसमें कितने लेटर है फाइव, ठीक है, थ्री फोर फोर, तो सेवन फाइव थ्री फोर फोर, ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन करूं। अब इसमें देखिए क्या है, in a certain code language are you ready is written as five four one, we are going is written as two six one and C is ready का भी दिया हुआ है। तो आपसे पूछा है यू के लिए क्या होगा, तो ऐसे क्वेश्चन देखिए काफ़ी ईजी होते हैं, इसमें कुछ खास ज़्यादा नहीं करना होता है, ठीक है। तो इसमें आपको सीधे लेटर मैच करना, जैसे पिछला क्वेश्चन में क्या था ना कि फर्स्ट वर्ड का फर्स्ट ही नंबर का कोड था, इस वाले में आगे पीछे करके अरेंज करके देता है, ज़रूरी नहीं कि फर्स्ट का फर्स्ट ही हो, ठीक है। तो हमें एक कॉमन वर्ड ढूंढ करके बना सकते हैं। तो जैसे देखो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, फर्स्ट और सेकंड में कौन से वर्ड कॉमन है, तो आर, ठीक है, तो आर कॉमन है, तो जो इसके नंबर है फाइव फोर वन में वो नंबर कौन सा कॉमन है, तो यहाँ पर वन है, ठीक है। अब देखिए यहाँ आर स्टार्टिंग में है लेकिन वन लास्ट में लिखा है, और वहाँ आर बीच में है तो यहाँ वन लास्ट में है, मतलब कॉमन क्या है, वन है, और उधर वर्ड में कॉमन क्या है, आर है। तो इससे पता चलता है कि आर का जो कोड होगा वो वन होगा, ठीक है। फिर इसके बाद आगे देखिए, अभी मैं और भी यहाँ बताता हूँ, जैसे इज़ यहाँ पर है, ठीक है, क्या इज़ कहीं और मिला है आपको, तो इज़ यहाँ पर है, इसमें भी इज़ नहीं है, ठीक है। चलिए, तो सी इज़ रेडी है, तो यहाँ पर रेडी रेडी कॉमन मिला है, इज़ कॉमन नहीं मिला है। तो जो इसके नंबर होंगे फोर नाइन एट वो भी कहीं रिपीट नहीं होंगे। तो इसके साथ अलावा और भी देखिए, सी भी कहीं है कॉमन नहीं है, तो सी और इज़ दोनों कॉमन नहीं है, लेकिन रेडी और रेडी ये कॉमन हो गए, ठीक है। तो रेडी रेडी कॉमन हो गए, तो नंबर में आप ढूंढिए कौन से कॉमन होंगे, तो ये फोर यहाँ भी है और फोर यहाँ भी है, ठीक है। तो ये कंफर्म हो गया कि रेडी का कोड जो है ये हमारा क्या होगा तो फोर होगा। तो देखिए मैं आपको ये चीज़ समझा रहा हूँ, ठीक है, कि कैसे ढूंढा जाता है। अब क्वेश्चन पूछा किसका गया, यू का पूछा गया है, तो आपने आर का ढूंढ लिया, रेडी का ढूंढ लिया, तो अब आपके पास क्या बचा, यू, ठीक है। तो यहाँ क्या बचा, फाइव, तो इसका मतलब है कि यू का फाइव कन्फर्म हो गया, आंसर यहाँ पर सी होगा। तो हम लोग डायरेक्ट भी देख के कर सकते थे, ठीक है, कि आपका पूछा है यू का है तो भाई यू कहाँ यही है, और कोई रिपीट तो नहीं हुआ, यू कहीं लिखा है, कहीं कॉमन, कहीं कॉमन नहीं है, लेकिन आर कॉमन है, रिपीट हुआ है, रेडी भी कॉमन है, इसका मतलब इसका जो कोड है वो जो रिपीट हुआ होगा कहीं, वो यू का कोड नहीं बन सकता। अब फोर रिपीट हुआ है और वन भी रिपीट हुआ है, तो वो आर और रेडी के लिए हो गया। यू देखिए फाइव बना, फाइव कहीं नहीं लिखा है, यू भी कहीं नहीं लिखा था, एक ही जगह लिखा था, फाइव भी एक ही जगह लिखा है, इसका मतलब यू का फाइव कन्फर्म हो गया। अब बचा यहाँ इज का और सी का, तो यहाँ पर इज और सी दोनों के लिए नाइन और एट में से कुछ भी हो सकता है। तो अगर यहाँ पर सी का पूछा होता या इज का पूछा होता तो इधर और नाइन और एट लेते, कंफर्म हम आंसर नहीं लेते, ठीक है। इसी तरह इधर भी देखिए वी और गोइंग का, वी और गोइंग कहीं रिपीट हुआ है इस पूरे सेक्शन में, नहीं हुआ है, तो फिर बी और गोइंग का भी नंबर जो है टू और सिक्स में से कोई भी एक हो सकता है। ऐसा नहीं कि वी पहले लिखा है तो पहले टू होगा, है ना, और गोइंग लास्ट में लिखा है तो लास्ट में ऐसा तो वन है, वहाँ तो हो नहीं सकता। तो इसलिए आइदर और लेंगे, जिसका कन्फर्म है जो हमने सर्कल में किया है, और यू का इस तरह से, आर का कन्फर्म है, रेडी का कन्फर्म है, यू का कन्फर्म है आंसर, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। हाँ, अब यहाँ पर देखिए आप वीडियो पॉज करके खुद बनाएं किसका पूछा गया है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन में क्या पूछा है, आपको लिखा हुआ है हर फादर इज ओके का कोड, फिर माय फादर इज वेल, फिर हर आर्म इज इंजर्ड, ठीक है, उसका कोड लिखा हुआ है। अब पूछा किसका है, ओके का। अब ओके कहाँ है ढूंढिए, ठीक है, ओके यहाँ है, और इस ग्रुप में कहीं पर ओके है नहीं है। तो अब ये देखिए इसका जो कोड है यहाँ, इनमें से कोई ओके का जो कोड होगा ना वो यहीं पर लिखा होगा, बाकी जगह रिपीट नहीं होगा। तो आप ध्यान से देखिए सिक्स कहीं रिपीट है, सिक्स कहीं रिपीट नहीं है, लेकिन फाइव यहाँ रिपीट है, यहाँ भी फाइव है, है ना, फाइव आपका इधर भी है और फाइव इधर भी है, ठीक है। एट देखिए यहाँ है तो एट यहाँ है, थ्री इधर है तो थ्री यहाँ भी है, इसका मतलब सिक्स कहीं नहीं है, तो कंफर्म हो गया ना कि ओके का कोड सिक्स होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप सिक्स में आंसर लगाएंगे। अगर ऑप्शन में कांट भी डिटरमाइन है तो ध्यान से देख लेंगे, ठीक है। मान लीजिए जैसे ओके का तो ठीक है, कंफर्म है, सपोज दैट ओके का नहीं पूछा होता और पूछा होता हर का, ठीक है, एच ई आर हर का पूछा होता, तो उस केस में हर कहीं रिपीट है, यहाँ रिपीट है, तो हर यहाँ है, यहाँ है, तो आप उस दोनों में देखिए और कोई रिपीट है क्या, तो इज भी रिपीट है, तो अब कंफर्म कैसे होगा कि हर का कोड कौन है, क्योंकि इसमें ज़रूर दो नंबर रिपीट होंगे और वो क्या है, एट और थ्री, तो एट और थ्री यहाँ भी है, ठीक है। तो एट और थ्री हर इज में से हो गया, तो फिर इज का ढूंढेंगे, तो देखिए इज यहाँ भी मिला, ठीक है, तो यहाँ पर थ्री मिल गया। तो अब ये कंफर्म हो गया कि इज के लिए थ्री होगा, ठीक है, और हर के लिए क्या हो गया, एट हो गया। तो जो फाइव बचा वो किसके लिए बचा, फादर के लिए बचा, क्योंकि यहाँ भी फादर इज है, यहाँ भी फादर इज है, तो यहाँ पर भी फाइव थ्री फाइव थ्री दोनों आपको दिख रहा है। तो इज एक्स्ट्रा यहाँ पर मिल गया तो थ्री उसका हो गया, तो फाइव बचा फादर के लिए। तो इसमें आ रहा है सबका, ठीक है ना। तो इसी तरह बाकी में हम ढूंढ करके टाइम ख़राब नहीं करेंगे, जिसका पूछा है बस उतना ही ढूंढेंगे तो काम हमारा हो जाएगा, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर क्या बोला है इसमें, डू और डाई के लिए लिखा गया है शू रू को, यहाँ वर्ड टू वर्ड है आपका ये कोड, ठीक है। लेट अस डू इट के लिए क्या लिखा गया है, तो को मो यो जू, ये सब मीनिंगलेस है मीनिंग, ठीक है, कोड बना के दिए गए हैं। फिर दिस और डेट के लिए आपका गा टू रू दिया हुआ है। तो आपसे पूछा किसका है, डाई के लिए, ठीक है, कि डाई का इसमें क्या होगा। तो आप देखो डाई कहाँ कहाँ लिखा है, कहीं एक ही जगह है तो काम जल्दी होना चाहिए। डाई सिर्फ इसी जगह पे है और किसी ग्रुप में डाई है, जो वर्ड का ग्रुप है उसमें डाई नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। तो डाई आप जब यहाँ पर है तो इसके जो कोड है शू रू को में से वो भी सिर्फ यही होगा, कहीं रिपीट नहीं होगा। तो देखिए ढूंढिए, सू सू कहीं मिला, सू नहीं मिला, रू मिल गया, देखो रू यहाँ मिल गया, यहाँ मिल गया, को यहाँ मिल गया, तो को और कहाँ मिला भाई, यहाँ मिला। तो इसका मतलब हो गया कि यहाँ पर जो डाई का कोड शू होगा, ठीक है। अब वो जिसका हमने ढूंढा कॉमन, वो रू किसका कोड है, को किसका है, वो तो हम बाकी निकाल लेंगे कि अब जैसे यहाँ पर को आपको इसमें भी मिल रहा है तो डू मिल रहा है, ठीक है, तो डू का को हो गया और ओ आर और का रू हो गया, ठीक है, बाकी वो मिल जाएगा अपना आराम से, ठीक है जी, ओके। चलिए अब इस क्वेश्चन में देखिए इसमें क्या बोला है, मिन फिन डिग zig means Radha is an artist, ठीक है। सिक रिक मिन dig fin means an artist is always open minded, ठीक है। ओपन माइंडेड को सिंगल वर्ड मानना है, ठीक है, ओपन और माइंडेड अलग नहीं लीजिएगा क्योंकि one two three four five है, तो वहाँ भी देखिए इसके code one two three four five ही कोड है, ठीक है। तो अब यहाँ पर किसका पूछा है, तो राधा का पूछा है। राधा कहाँ पर लिखा हुआ है, तो यहाँ लिखा हुआ है। क्या राधा इसके अलावा और दूसरे ग्रुप में रिपीट नहीं है, तो इसका कोड देखिए क्या रिपीट है यहाँ पर, जो रिपीट नहीं है वही होगा ना राधा का कोड, ठीक है। तो देखते हैं मीन यहाँ पर है तो मीन यहाँ भी रिपीट है, इसका मतलब ये नहीं हो सकता। फिन भी रिपीट है यहाँ, तो यहाँ भी रिपीट है, तो ये भी नहीं हो सकता। डिग और जिग में ढूंढना है कौन सा रिपीट है, तो देखो डिग यहाँ है तो यहाँ भी नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि बचा कौन, जिग। तो राधा के लिए जिग हो जाएगा आंसर फोर्थ। ठीक है, और सब रिपीट है ना, मिन का भी रिपीट है, ठीक है, रिपीट है। तो अब यहाँ पर बाकी के लिए अगर कंफर्म करना चाहें, जैसे देखो अगर आर्टिस्ट का हम ढूंढें तो आर्टिस्ट क्या है भाई, यहाँ भी रिपीट है और यहाँ भी रिपीट है, दो ही हमें सेंटेंस दिया है ना, तो आर्टिस्ट आर्टिस्ट कॉमन है, तो साथ में और भी तो कॉमन है, जैसे इज़ एन आर्टिस्ट यहाँ भी लिखा है तो इज़ एन आर्टिस्ट यहाँ भी है और यहाँ भी इज़ एन आर्टिस्ट लिखा है, तो तीन वर्ड रिपीट है, तो तीन कोड भी रिपीट है। बट अगर कंफर्म करें कि आर्टिस्ट का बताओ होगा क्या, तो कांट बी डिटरमाइन, क्योंकि तीनों में से कोई भी एक हो सकता है। ठीक है, अब राधा पहले लिखा है, जिग बाद में लिखा है ना, पहले तो जिग में है नहीं, फर्स्ट का फर्स्ट सेकंड का सेकंड, ऐसा नहीं होता, क्वेश्चन को घुमा के ही पूछेगा। ठीक है जी, तो इसलिए यहाँ पर आपका आर्टिस्ट का, एन का, इज का नहीं पता चलेगा, ऑलवेज ओपन माइंड का भी नहीं पता चलेगा। ओपन माइंडेड भले यहीं पर है लेकिन ऑलवेज भी यहीं पर है, ऊपर ऑलवेज और ओपन माइंडेड भी रिपीट नहीं है, तो अगर उसका भी पूछेगा तो आंसर कांट बी डिटरमाइन। ठीक है, या इधर और इधर करके वो ऑलवेज और ओपन माइंड का इधर और बन जाएगा सिक रिक, <clears throat> सिक और रिक फर्स्ट दोनों, लेकिन बाकी का आर्टिस्ट का पूछे है ना, इज का पूछे तो वो कांट बी डिटरमाइन हो गए, क्योंकि इसमें तीन वर्ड से ज़्यादा हो रहे हैं, तीन वर्ड तक तो हो ही रहे हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, इसमें क्या पूछा है, this is fact is written as cuz does ruse, fact is fictional is written as goose ruse cuz. ठीक है, फिर doubt is clear is written as कुज गुज कुछ गुच बुज। हाउ विल लिखना है आपको क्या, how will this is fictional, ये तीन वर्ड का आपको फाइंड करनी है, कैसे करेंगे तो भाई देखते हैं। पहले मुझे लग रहा है इज ज़्यादा दिख रहा है, चलो इसमें देखें, इज यहाँ भी है उसका कोड, फिर इज यहाँ भी है, दो जगह मिला इज और डाउट इज क्लियर यहाँ तीन तीन जगह इज। अब तीनों में देखें कौन सा वर्ड रिपीट हुआ है हमारा, तो सी यू जेड क्या है, सी यू जेड तीनों में है, C U Z, C U Z और सी यू जेड। इसका मतलब है कि दिस इज फिक्शनल में एक सी यू जेड तो होना ही होना है। तो क्या इससे मेरा ऑप्शन चल जाएगा? देखिए भाई सी यू जेड में ये यहाँ मिला, एक यहाँ मिला, तो इसमें सी यू जेड नहीं, ये ऑप्शन नहीं हो सकता, ये ऑप्शन नहीं हो सकता। अब इसमें डी यू जेड दोनों है, तो बी यू जेड या जी यू जेड यही ढूंढना है हमें। तो बी यू जेड या डी यू जेड, देखो डी यू जेड यहाँ पर है, तो इसमें डी यू जेड किसका होगा, ये दिस या फैक्ट का ही तो होगा। तो इसका मतलब डी यू जेड यहाँ पर है तो ये नहीं होना चाहिए, बच गया मेरे, सॉरी मैं इसकी बात कर रहा था, डी यू जेड नहीं, डी यू जेड तो दोनों में कॉमन है, मैं बात कर रहा हूँ बी यू जेड या जी यू जेड का।
ठीक है, उसका हम लोग अभी देखेंगे कि यहाँ पर क्या होगा। यहाँ पर चलिए इसको मैं भी हटाता हूँ, इसमें देखता हूँ। मेरे को बी यू जेड या जी यू जेड देखनी है, तो बी यू जेड यहाँ पर मिला, ठीक है, बी यू जेड इसमें मिला, तो इसमें डाउट और क्लियर था, तो डाउट और क्लियर तो हमें चाहिए नहीं, हमें तो दिस और दिस और फिक्शनल का चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर इसका मतलब यहाँ पर डी बी यू जेड आ गया, इसमें नहीं है, तो ये वाले कैंसिल हो गए, हमारा आंसर फिर ये बचा लास्ट का। ऑप्शन से थोड़ा जल्दी कर लेंगे, है ना, जल्दी यहाँ पर ढूंढ सकते हैं, ठीक है। फिर से समझा दूं, पहले मैंने ईच का निकाला, तो ईच का क्या निकाला, सी यू जेड। फिर आप चाहते तो दिस का निकाल सकते थे, तो दिस इज फैक्ट है, और कहीं दिस लिखा है, कहीं नहीं लिखा है, तो बस देख लो दिस में इसमें क्या चाहिए, तो ये दो था D U Z R U Z, तो हमें तो इसमें देखना पड़ता ना कि D U Z R U Z में किसका है, तो फैक्ट फैक्ट मैच कर देते तो वहाँ पर R U Z R U Z match हो रहा है, मतलब ये, ये और मैच कर रहा है, तो इसका मतलब हुआ कि ये फैक्ट किसके लिए लिखा है, तो फैक्ट के लिए, ठीक है। तो दिस के लिए क्या बचा, तो दिस के लिए डी यू जेड, तो डी यू जेड तो है ही था, दोनों में ही था, यहाँ पे डी यू जेड सही है। अब हमें जी यू जेड में चाहिए था, तो जी यू जेड के लिए फिक्शनल मिला, यहाँ है फिक्शनल और फिक्शनल यहाँ पे जेड, तो हो गया, ठीक है। तो हमने डायरेक्ट ऑप्शन से ही देख लिया कि भाई हमें बी यू जेड ये देखना है और फिर ये ढूंढना है, इन दोनों में से कौन सा दिस या फैक्ट का होगा। तो बी यू जेड किसका मिला हमें, तो बी यू जेड मिला यहाँ पर जो मैंने यहाँ पर लगाया था उस केस में। यहाँ पर हमने देखा क्या कि ना तो दिस है ना तो फिक्शनल है, इसका मतलब बी यू जेड तो होएगा नहीं, तो इसका मतलब जी यू जेड हो गया। मैंने दोबारा आपको समझा दिया, ठीक है, ओके। चलिए अब आइए देखिए, इस टाइप के क्वेश्चन में अक्सर आते हैं एग्जाम में, तो इसमें भी किस मामले में गलती हो जाती है वो देखो बता देता हूँ। यहाँ पर क्या लिखा है, इफ राजदूत इज कोडेड एज, क्या लिखा है सभी में, राजदूत को कार कहा गया, कार एज मतलब वही coded as, aeroplane, aeroplane as train, train as bus, bus. फिर पूछा which vehicle can you reach your destination the least time, सबसे कम समय में पहुंचाएगा कौन जो सबसे फास्ट चलेगा, और इनमें जितने भी व्हीकल्स का नाम लिखे उसमें सबसे फास्ट चलने वाला कौन है, तो एरोप्लेन है। बट एरोप्लेन का कोड क्या दिया है, तो एरोप्लेन इज एज ट्रेन, तो इसीलिए हमारा ट्रेन आंसर होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसमें क्या ध्यान रखने वाली बात है इसमें, तो इसमें ध्यान रखने वाली बात ये है कि यहाँ इज कोडेड एज लिखा रहे, ठीक है, या इज रिटन एज लिखा रहे, ठीक है, या फिर और भी होते हैं इज कॉल्ड एज, है ना, सॉरी इज कॉल्ड एज <clears throat> लिखा रहेगा, मतलब is coded as, is written as, is called as. एक और वर्ड होता है वो होता है स्टैंड्स फॉर, ठीक है, स्टैंड्स फॉर, मतलब ये सब चीज़ अगर रहे, ये चारों में से रहे तो आपको coding करनी है। मतलब कुछ भी पूछेगा ना उसका कोड यहाँ पर आगे वाला देखेंगे। जैसे कार का पूछा था एरोप्लेन, एरोप्लेन का ट्रेन, ट्रेन अगर आ रहा है, ठीक है, कौन पूछ देता है कि कौन सी व्हीकल जो है वो पटरी पर चलती है, तो ट्रेन चलती है, तो ट्रेन के लिए कार क्या लिखा गया कोड, बस, तो बस आंसर लेना है, ठीक है। तो coding यही हुआ। अब decoding कब करना है, तो अगर इन सब के बदले मीन्स लिखा रहे, ठीक है, ध्यान रखिएगा, तो फिर वहाँ पर coding नहीं करेंगे, वहाँ पर decoding करेंगे, ठीक है। पहले समय तो coding होता था, अब इसमें decoding होगा, क्योंकि गलतियाँ बस इसी में होती है मीन्स वाले में। अब मैं यहाँ पर राजदूत मीन्स कार कर दूँ, कार मीन्स एरोप्लेन कर दूँ, aeroplane means train, train means bus, ऐसे लिख दूँ और तब ये क्वेश्चन पूछूँ, तो फिर एरोप्लेन का आंसर ट्रेन ना लेकर के एरोप्लेन का फिर कार लेना पड़ेगा इधर से ये, ठीक है, रिवर्स चलना पड़ेगा। ये decoding होता है जब मीन्स लिखा होता तब, बाकी में नहीं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन आते हैं इस टाइप का, मीन्स लिखा रहेगा तो हमेशा उल्टा देखेंगे, पहले वाला जस्ट एक स्टेप पहले। अब उसके पहले भी कार के पहले भी लिखा हुआ है, इधर ट्रेन के आगे भी लिखा हुआ है, तो वो सब नहीं लेना है आपको, बस एक स्टेप आगे coding के लिए और पीछे लेना है एक स्टेप किसके लिए, decoding के लिए। जैसे इस क्वेश्चन में देखिए, If pink means blue, blue means red, red means white, white means black, black means green, green means yellow. So पूछा what is the color of milk? तो color of milk original color तो हमें पता ही है कि white होता है, ठीक है, white होता है। तो white के लिए अब मीन्स में देखना है तो उल्टा चलना है, decoding करना है ना, तो ऊपर देखो white यहाँ लिखा है, ठीक है। अब इसका रिवर्स किसका मीन्स था, तो रेड मीन्स रेड, तो इसलिए आंसर जो होगा वो सेकंड ऑप्शन होगा। अब यही मीन्स हटा कर लिख दें is called as, is written as या स्टैंड्स फॉर या इज कोडेड है, तो फिर अगर पूछा होता है इसमें मिल्क का कलर कैसा होता है तो वाइट होता है, वाइट यहाँ इज कॉल्ड एज लिखा रहता है, white is called as black, तो फिर ब्लैक आंसर लेते हैं, लेकिन मीन्स लिखा है ना तो रिवर्स लेंगे, ठीक है। तो रेड आंसर यहाँ बनेगा। हमें क्या करनी है, decoding करनी है, ठीक है, क्लियर हुआ। तो उम्मीद करते हैं बच्चों आप लोगों को ये समझ में आया होगा। क्वेश्चन coding decoding में हमने वर्ड टू वर्ड कराया है, वर्ड टू नंबर्स करवा दिए, कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन जो आते हैं एग्जाम में, दूसरे एग्जाम में, उसका भी हमने करा दिया है, ठीक है। SSC CGL हमारा बेस है, उसके आधार पर रखा है। कुछ क्वेश्चन हमने पुलिस के एग्जाम में पूछने वाले या पीसीएस के कुछ एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन भी इसमें हमने सॉल्व करवा दिए हैं, ताकि आपको बहुत तरह के आइडिया रहे कि हाँ क्वेश्चन किस किस ढंग से यहाँ पूछे जाते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये क्लास आपको पसंद आई होगी। Thank you very much.